आपने cricket में कई प्रकार के सेलिब्रेशन देखे होंगे, कोई शतक लगाने पर सेलिब्रेशन करता है तो कोई विकेट लेने पर। लेकिन आपको आज के इस video में मैच जीतने वाला सेलिब्रेशन दिखाएँगे जो आप देख के सेलिब्रेशन देख आपको मज़ा आ जाएगा। ये सेलिब्रेशन किया था बांग्लादेश टीम ने, nagin dance कर ये सेलिब्रेशन किया था, लेकिन ये सेलिब्रेशन उन्हें बहुत ही भारी पड़ गया। आज आज भी उनके सपनों में nagin dance आता है। video शुरू करने पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप भी cricket प्रेमी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो जानते हैं कि उस दिन हुआ क्या था। एक कहानी है निदास ट्रॉफी 2018 के सेमीफाइनल मैच की, जहां ये बांग्ला श्रीलंका के होम ग्राउंड में होने वाला था, जहां बांग्लादेश और श्रीलंका का आमना सामना था। जीतने वाली टीम को भारत से फाइनल मुकाबला खेलना था। श्रीलंका ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 214 रन बनाए थे। जवाब में बांग्लादेश को अंतिम पाँच बॉल पर 12 रन चाहिए थे। इस ओवर में दो बॉल कंधे के ऊपर से गुजर जाते, जिसे नो बॉल करार नहीं दिया जाता है। इस बात पर बांग्लादेश के कप्तान शाकिब शाकिब अल हसन काफ़ी नाराज़ हो जाते। वो अपने खिलाड़ियों को बीच मैदान से वापस आने को कहते, तभी बांग्लादेश के सब्स्टिट्यूट फील्डर मैदान में घुस जाते और श्रीलंका खिलाड़ियों से उलझ जाते। बात करते को बढ़ती हुई देखकर अंपायर बीच बचाव करते और अंपायर माहौल शांत होता है तो महमुदुल्लाह चौका लगाकर बांग्लादेश को फाइनल में पहुंचा देते। इसके बाद बांग्लादेश के खिलाड़ी काफ़ी उत्तेजित हो जाते और बीच मैदान में nagin dance करना चालू कर देते। शाकिब अल हसन तो अपने शर्ट निकालकर मैदान में घूमने लगते, दौड़ने लगते और बांग्लादेश के कुछ प्लेयर तो श्रीलंका के प्लेयर से उलझ जाते। श्रीलंका खिलाड़ियों के साथ व्यवहार करना ही कैसे भी सही नहीं था, लेकिन उन नागिनों को यह नहीं पता था कि सफ़ेरा हाथ में लिए फाइनल में इंतजार कर रहा है, जो इन नागिनों की पूरी बिन बजा देगा। तारीख 18 मार्च 2018 यही वो दिन था जब श्रीलंका के प्रेमदास स्टेडियम में भारत बांग्लादेश का मुकाबला था, जहां श्रीलंका के सबसे ज़्यादा दर्शक मौजूद थे। वजह साफ थी, भारत को जीतना देखना चाहते थे क्योंकि बांग्लादेश ने उन्हें अपमानित किया था। इस मैच में विराट कोहली उपलब्ध नहीं थे और उस मैच की कप्तानी रोहित शर्मा कर रहे थे। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। बांग्लादेश की पारी की शुरुआत करने आते तमीम इकबाल और लिटन दास। आए और सत्ताईस रनों के अंदर ही बांग्लादेश के दोनों ओपनर्स का विकेट गंवा बैठते। वही तमीम पंद्रह रन बना के चहल का शिकार बने तो वही लिटन दास का वाशिंगटन सुंदर ने ग्यारह रनों के निजी स्कोर पर तमाम कर दिया। वर्तिक सौम्या सरकार और मुस्तफिजुर रहमान को पहले भेजकर बांग्लादेश का स्कोर अड़सठ पर चार विकेट था। ये बांग्लादेश काफ़ी मुश्किलों में दिख रही थी, लेकिन शिविर एक छोर पर बांग्लादेश के पारी को संभाल रहे थे, आगे आगे बांग्लादेश को पारी को रनों का बढ़ा रहे थे। वही शिविर रहमान ने पचास बॉल पर सत्तर रन बना गए, वही ताबड़तोड़ पारी खेली और अंत में महमुदुल्लाह ने इक्कीस और मेहंदी हसन ने सत्ताईस गेंद पर उन्नीस रनों की बांग्लादेश को एक सौ सड़सठ रनों पर पहुंचा दिया।
अब बारी भारतीय बल्लेबाजों की थी। टी ट्वेंटी में एक सौ सड़सठ रनों का लक्ष्य कोई मुश्किल नहीं होता, लेकिन भारत के मध्य क्रम में विराट कोहली की न होने की वजह से इसलिए कुछ भी आसान नहीं था। हालाँकि शिखर और रोहित की जोड़ी ने भारत को आक्रामक शुरुआत दिलाई, लेकिन ये जोड़ी ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाई और तीसरे ओवर में शिखर को शाकिब ने आउट कर पहला विकेट गिरा दिया। अगले ओवर में रुबेल ने रैना को शून्य पर आउट करके भारत का स्कोर बत्तीस रनों पर दो विकेट कर दिया। अब सारी ज़िम्मेदारी रोहित के कंधों पर आ गई और उनका साथ देने आए केएल राहुल ने आते ही धावा बोल दिया। राहुल का स्कोर चौबीस रनों के निजी स्कोर पर पहुँच चुकी थी। रुबेल ने दसवीं ओवर के भारत को तीसरा झटका दिया, वो भी केएल राहुल के रूप में। भारत का स्कोर तिरासी रनों पर तीन विकेट था। यहाँ से भारत को तिरसठ बॉलों पर चौरासी रन की ज़रूरत चाहिए थी। भारत के कप्तान रोहित शर्मा अभी भी क्रीज पर मौजूद थे, लेकिन दूसरे छोर पर उनका साथ निभाने वाले मनीष पांडे धीमी पारी की वजह से रोहित शर्मा को आक्रामक शॉट खेलने के लिए मजबूर किया, चुनौती दे डाली और यहाँ से रनों की गति को बढ़ाने के प्रयास में रोहित शर्मा छप्पन रनों के स्कोर पर अपना विकेट गंवा बैठे। जैसे नजमुल इस्लाम ने उन्हें आउट किया तो अपना फैन फैलाकर रोहित के सामने ही nagin dance करने लगे, लेकिन अभी उनको यह अंदाज़ा नहीं था कि इस मैच में कुछ अलग ही होने वाला था, कितना भारी पड़ने वाला। जैसे ही रोहित आउट हो जाए तो भारत का उनसत्तर पर रन बनाए। लक्ष्य अभी भी कठिन नहीं था, लेकिन मनीष पांडे और विजय शंकर बांग्लादेश की गेंदबाजी के आक्रमण के सामने बेबस नजर आ रहे थे। बांग्लादेश ने चिकन जा घसना शुरू कर दिया। भारत को अंतिम अठारह बॉल पर जीत के लिए चौंतीस रन चाहिए थे। अठारह ओवर के लेकर आए मुस्तफिजुर रहमान, स्ट्राइक पे थे दिनेश कार्तिक। पहले गेंदबाजी करना विजय शंकर उसी मैच को विजय शंकर ने अपने जीवन में कभी भूल नहीं कर पाए होंगे, क्योंकि उस दिन उनके बल्ले से मानो गेंद ने दुश्मनी कर ली हो। और देखते ही देखते विजय शंकर मुस्तफिजुर की पांच गेंदें बीट कर बैठे। इकतीस तैंतीस के स्कोर पर भारत का अपना पांचवा विकेट मनीष पांडे के रूप में उसी ओवर में गंवा दिया। अब भारत को जीत के लिए बारह गेंदों में चौंतीस रन चाहिए। ये मैच तो बांग्लादेश के झोली में जा चुका था। लगभग भारत को श्रीलंका के समर्थक मायूस हो रहे थे। वही बांग्लादेश के अपने फैन फैलाए तैयार करी थी। साथ में विकेट के रूप में भारत को ओर से बल्लेबाजी करने आते दिनेश कार्तिक। बांग्लादेश के जीत के लिए बीच में दिनेश कार्तिक खड़े थे। साकेत ने उन्नीसवें ओवर में के लिए रेबेल को बुलाया। मैच को ख़त्म कर देना चाहते, इसलिए सबसे प्रमुख गेंदबाज रुबेल को आमंत्रित किया। दिनेश कार्तिक ने चौके छक्के मार अब भारत को अंतिम ओवर में बारह रन चाहिए थे। छह गेंदों में बारह रन की जरूरत थी भारत को जीत के लिए। स्ट्राइक स्ट्राइक पे थे विजय शंकर।
वे लास्ट ओवर डालने आए सौम्य सरकार। विजय शंकर ने पहली गेंद पर बल्ला ज़ोर से घुमाया, लेकिन फिर एक बार बल्ला बीट हो गया। दूसरी गेंद पर विजय ने सिंगल लिया। अब स्ट्राइक पे थे दिनेश कार्तिक। कार्तिक ने तीसरी गेंद पर सिंगल लिया। सबको उम्मीद थी कि आज के हीरो दिनेश कार्तिक होने वाले। चौथी गेंद पर विजय ने चौका मार दिया। अब जीत के लिए दो गेंदों में पर पाँच रनों की ज़रूरत थी। अब भारतीय फैंस बहुत खुश दिखाई दे रहे थे क्योंकि मैच थोड़ा पकड़ में आ गया था, जीत गए। लेकिन ऐसा पांचवी गेंद पर विजय शंकर कैच आउट हो गए और स्ट्राइक पे थे दिनेश कार्तिक। सबको भरोसा था कि दिनेश कार्तिक मैच को जीता सकते। सौम्य सरकार ने आखिरी गेंद पर वाइट बॉल फेंकने की कोशिश की, लेकिन कार्तिक भी तैयार थे। कार्तिक ने छक्का मार मैच को जिताया और श्रीलंका की फैंस और भारत के फैंस को खुश कर दिया। ऐसे भारत ने नागिन को कुचल डाला। video आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट video में।